तो दोस्तों यहाब हम आ गए हैं भान गड़ के किले में और हमने किले की चड़ाई भी कर लिए और मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ इस किले से नीचे का व्यू कैसा है यह आप देख सकते हैं किला किती दूर तक फैला हुआ है यह यह अलवर का भान गड़ा किला और चारो तरब से पहाड़िया हैं और बीच में इस किले को बनाया गया है दूर दूर तक आप देखोगे तो इस चारो तरब इदर पहाड़िया हैं आगे बराबर में दोनों साइड और पीछे और नीचे यह सारा किला बनाया हुआ है अब यह हम सबसे उचाई पे खड़े हैं किले की अब यह पूरा द्वस्त हो चुका है सुनने मा रहा है कि इसकी खुदा इसलिए करी गई थी ताकि इसमें कुछ खजाना वगरा मिल जाए और क्या बता मिला भी हो तो इसके बारे में तो हमें पता नहीं है किसी ने ऐसे को बड़ा ही प्यारा है की वाल जार क्या र मंठी घु स्क्राबदाटाना नहाँ कुछ इस खर्णत आउ टास के चाल queremos लाखे दुगिना वालार क्या रहाँ क्लांव हो तो के लगक मिल पाल डखना financiering अरे आगिया सर चली रहे हैं अब घर हो और क्या रखायां क्यों होई नहीं होई आ । कि अरुद्र जिल तोड़ घाया है यह और भी नहीं ब्हुताइब आनके अर्व जब आइगा यह इस आइए छोटे है। करने का अब अखल के हुए विने भाई अब इनका शुरूर सा आया कुछ भानगर के लाशूट कर रहा हूं और होंटेट प्लेस में आता है कि अच्छा कर दो मेंगरी ओ क्रते हैं! झाल झाल